हेलो फ्रेंड्स, welcome और welcome back to my channel कहानी हरिद्वार से। जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज फ्राइडे है और आज मैं आप लोगों के सामने एक और फ्री की फ्राइडे स्टोरी लेकर हाजिर हूँ, जो कि जनरली एक हॉरर स्टोरी होती है। हम लोग सीधे चलेंगे अपनी कहानी की तरफ। ये बात है सन 1906 की और वो गर्मियों का एक खुशनुमा दिन था। उस दिन डॉक्टर विलियम क्लार्क और उनकी वाइफ हैरियट, ये दोनों नॉर्थ वेस्टर्न कनेक्टिकट के एक एरिया से गुजर रहे थे। उस एरिया का नाम था लिचफील्ड काउंटी। ये एक बहुत ही ग्रामीण इलाका था और वो एक हिली एरिया था, यानी कि वो एक पहाड़ी क्षेत्र था। वहाँ पर बहुत सारी घुमावदार और ऊबड़ खाबड़ सड़कें थीं। आपको पता ही है कि ये आज से इतने साल पहले की बात है, तो उस समय वैसे भी सड़कों की स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं हुआ करती थी। ये लोग, ये दोनों पति पत्नी डॉक्टर विलियम और उनकी वाइफ हैरियट, ये दोनों इस क्षेत्र में इसलिए आए थे क्योंकि अपना ये दूसरा घर यहाँ पर बनाना चाहते थे। एक घर तो इनका ऑलरेडी था, लेकिन एक हॉलीडे होम के रूप में ये एक दूसरा घर यहाँ पर निर्माण करना चाहते थे। उस घर के निर्माण के लिए उपयुक्त ज़मीन देखने के लिए यहाँ पर आए थे। वैसे ये लोग न्यूयॉर्क में रहते थे और न्यूयॉर्क में डॉक्टर विलियम ऑन्कोलॉजिस्ट के रूप में जॉब करते थे। ऑन्कोलॉजिस्ट कैंसर के डॉक्टर को कहा जाता है। इसके अलावा जो डॉक्टर विलियम थे वो एक प्रोफेसर थे Columbia College of Physicians and Surgeons में। हालांकि न्यूयॉर्क सिटी में इनकी जो लाइफ थी बहुत एक्साइटिंग थी, वहाँ पर करने के लिए बहुत कुछ था, वो लोग वहाँ पर काफ़ी इंजॉय करते थे। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो जो वहाँ पर उनकी लाइफ थी बहुत हेक्टिक थी, क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहते थे और हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा भाग दौड़ वाली थी। ये लोग अब कहीं ना कहीं उस ज़िंदगी से थक गए थे और उन्हें लगता था कि कभी-कभी छुट्टी बिताने के लिए हमें यहाँ से बाहर निकलना चाहिए। इसीलिए ये लोग लिचफील्ड काउंटी आए हुए थे अपने दूसरे घर के लिए ज़मीन की तलाश करने। यहाँ के बारे में इन्हें पता था कि ये जो जगह है बहुत ज़्यादा शांत है और यहाँ पर जो ज़िंदगी है वो भाग दौड़ वाली नहीं है, बहुत ही यहाँ पर पीसफुल ज़िंदगी ये लोग लीड कर सकते हैं और साथ ही ये जो प्लेस था इन्हें एकदम परफेक्ट लगा। तो अब इस जगह को एक्सप्लोर करने ये लोग यहाँ पर आ चुके थे और जब ये लोग यहाँ की ऊबड़ खाबड़ घुमावदार सड़कों को पार करके एक ऐसे ब्रिज पर पहुँचे जो कि बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल था, कवर्ड था, वो एक वुडेड ब्रिज था। तो इस लकड़ी के पुल को पार करके जब ये लोग दूसरी साइड पहुँचे तब इन्होंने अपनी राइट साइड देखा, उनको एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा नज़र आया। उन्होंने पाया कि माउंटेन के इस एरिया में एक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल फॉरेस्ट है। वो बहुत ह्यूज था, बहुत ज़्यादा घना था और बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आ रहा था। फिर इन लोगों ने देखा तो पाया कि ये जो जंगल है उसके अंदर एक रास्ता जाता हुआ नज़र आ रहा है। वो लोग अब सोचने लगे कि हमें भी इस जंगल के अंदर जाकर देखना चाहिए कि इस जंगल में क्या है, क्योंकि ये लोग अभी तक डिसाइड नहीं कर पाए थे कि अपना दूसरा घर कहाँ बनाएंगे। इन लोगों को लगा कि शायद इस जंगल के अंदर जाकर हमें कोई अच्छा एरिया नज़र आ जाए अपना सेकंड होम बनाने के लिए। तो अब ये लोग फाइनल कर चुके थे कि अब हम इस जंगल में जाएंगे।
अब ये लोग अपनी कार से ही उस माउंटेन रोड में एंटर कर गए, जो कि अच्छी खासी नज़र आ रही थी बाहर से। ऐसा लग रहा था कि वो गाड़ियों के जाने के लिए ही बनी है। जब वो लोग माउंटेन के अंदर गए तो कुछ समय तक तो वो रोड ठीक रही, लेकिन उसके बाद वो रोड बहुत ज़्यादा बम्पी होने लगी, टूटी फूटी नज़र आने लगी और बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगी उसमें गाड़ी चलाने के लिए। अब इन लोगों को लगा कि इससे आगे कार ले जाना सेफ़ नहीं है, पता नहीं आगे रास्ता हो या ना हो। इन लोगों ने डिसाइड किया कि अब हम कार यहीं पर पार्क कर देंगे और इससे आगे का रास्ता हम पैदल पार करेंगे। अब वो लोग गाड़ी से उतरे और पैदल ही उस जंगल के अंदर जाने लगे। जैसे जैसे वो जंगल में अंदर की तरफ बढ़ रहे थे, सनलाइट अब ख़त्म होती जा रही थी, क्योंकि जंगल इतना ज़्यादा घना था कि उसके अंदर सनलाइट आ ही नहीं सकती थी। इसके अलावा उन्होंने महसूस किया कि जो हवा है वो अचानक से ठंडी और ज़्यादा फ्रेश नज़र आने लगी है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि वो गर्मियों का दिन था, तो गर्मियों में जब उन्हें ठंडी हवा का एहसास हुआ तो उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। अभी उन्हें चलते हुए दो तीन मिनट ही हुए थे कि उन्होंने महसूस किया कि जो जंगल अभी तक सोया हुआ और बेजान नज़र आ रहा था, अचानक से उसमें हलचल महसूस होने लगी है। उसके बाद जब वो आगे बढ़ते चले गए एक दो मिनट और, तब उन्होंने पाया कि आगे अब उन्हें जंगली जानवर दिखने लगे थे, चिड़ियों की चहचहाट सुनाई देने लगी थी। मतलब जंगली जानवर उन्हें खतरनाक नहीं दिख रहे थे, जैसे हिरन वगैरह थोड़े बहुत उन्हें नज़र आने लगे दूरियों पर। इसके अलावा इंसेक्ट्स की आवाज़ें आने लगी थी और बहुत अच्छे अच्छे पेड़ दिखाई देने लगे थे, फूल दिखाई देने लगे थे। उसके बाद उन्होंने देखा कि पास में ही एक बड़ा सा मैदान है और उस मैदान में बहुत सारे एप्पल के ट्रीज़ लगे हुए हैं। वो जो एप्पल ट्रीज़ थे पूरे के पूरे एप्पल से लदे हुए थे। फिर उन्होंने देखा कि एक जो हिरन है वो डायरेक्ट एप्पल ट्रीज से ही एप्पल खा रहा है और उस एप्पल को एंजॉय कर रहा है। तो इस तरह के नज़ारे उन्होंने कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं देखे थे। ये सब देखकर वो बहुत ज़्यादा अमेज्ड रह गए। अब जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जा रहे थे, बीच बीच में उन्हें जंगली गुलाबों की झाड़ियाँ मिल रही थीं, कभी उन्हें बहुत सारे अच्छे लिलियाक्स के फूल दिख रहे थे, कभी किसी और फूल को देख रहे थे। मतलब पूरे गुच्छे के गुच्छे, पेड़ के पेड़, झाड़ियाँ की झाड़ियाँ उनको इस तरह से फलों की और फूलों की नज़र आती जा रही थी और उसे देख देख कर वो बिल्कुल अभिभूत हुए जा रहे थे। उसके बाद जब वो आगे बढ़ते चले गए तो उन्होंने पाया कि वहाँ पर एक जल की धारा भी है, यानी कि एक ब्रुक जैसी उन्हें नज़र आई, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्रेश पानी कैरी कर रही थी। साथ ही दूर पर उन्हें एक झरने जैसी आवाज़ भी सुनाई दे रही थी, ऐसा लग रहा था कि पास में कोई झरना है। उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने पाया कि ऊपर से अब सनलाइट आने लगी है, क्योंकि वहाँ पर पेड़ थोड़े से कम घने थे। और जैसे ही सनलाइट उस फॉरेस्ट में एंटर हुई, उन्होंने पाया कि जो फॉरेस्ट है वो पूरा का पूरा जगमगाने लगा। मतलब सिर्फ ऐसे ही नहीं कि मैं आपको पोइटिक भाषा में कह रही हूँ कि जगमगाने लगा, लेकिन वो सच में ही ऐसा लग रहा था कि जैसे स्पार्कल कर रहा है, और इसका भी एक रीज़न था।
ये जंगल जिस हिल साइड पर था, उस हिल्स पर माइका के पत्थर पाए जाते थे। और आपको पता ही है कि जो माइका होती है, जब उस पर रोशनी पड़ती है तो वो कितनी ज़्यादा जगमगाती है। इसी कारण वो पहाड़ी भी जगमगा रही थी, क्योंकि उसमें मौजूद जो माइका थी वो सूरज की रोशनी पड़ने पर जगमगा रही थी। इसके अलावा डॉक्टर क्लार्क और उनकी वाइफ ने यह भी पाया कि उस जंगल में बहुत सारे आउल्स थे, यानी कि उल्लू थे, और वो जो आउल्स थे वो बहुत ज़्यादा हूटिंग कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो जो आउल्स हैं वो इन लोगों को पर्सनली ग्रीट कर रहे हैं। इनको देखकर ये दोनों बहुत ज़्यादा खुश हुए। इनको ऐसा महसूस हुआ कि जैसे ये जो आउल्स हैं ये इनका स्वागत कर रहे हैं। फिर कुछ देर के बाद इन दोनों मियाँ बीवी ने डिसाइड किया कि अब हम वापस चलते हैं, नहीं तो जल्दी ही रात होने वाली है। लेकिन जिस समय ये दोनों वहाँ से वापस जाने के लिए मुड़े और अपनी कार की तरफ चल रहे थे, उस समय तक ये दोनों अपना दिमाग पूरी तरीके से बना चुके थे कि हम लोग अपना दूसरा घर यहीं पर बनाएंगे। उसके बाद ये दोनों वापस न्यूयॉर्क लौट आए और न्यूयॉर्क आते ही इन लोगों ने पेपर वर्क की प्रोसेस शुरू कर दी। इन्होंने डिसाइड कर लिया था कि इस कनेक्टिकट फॉरेस्ट में ये लोग करीब 1000 एकड़ ज़मीन खरीदेंगे। 1000 एकड़ मतलब करीब 405 हेक्टेयर। ये जो फॉरेस्ट था जिसमें इन लोगों को ज़मीन पसंद आई थी, इसका नाम ऑफिशियली था डार्क एंट्री। इसका नाम डार्क एंट्री शायद इसलिए पड़ा होगा क्योंकि जब आप बाहर से इस फॉरेस्ट को देखते हैं तो आप लोगों को लगता है कि ये फॉरेस्ट बिल्कुल डार्क है, क्योंकि एक तो इतने ज़्यादा घने वहाँ पर पेड़ हैं जिनके अंदर सनलाइट एंटर नहीं कर पाती, साथ ही आसपास के जो माउंटेन हैं उनकी छाया भी इस फॉरेस्ट पर पड़ती है, जिसके कारण ये और भी ज़्यादा डार्क नज़र आता है। ऐसा भी बताया जाता है कि किसी समय में इस फॉरेस्ट के अंदर एक टाउन भी बसता था, लेकिन अब उस टाउन के सारे के सारे लोग इस फॉरेस्ट को छोड़कर जा चुके हैं। उस टाउन का थोड़ा बहुत हिस्सा यानी कि टूटे फूटे खंडहर अभी भी इस फॉरेस्ट में मौजूद थे। ये टूटे फूटे अवशेष थे एक दो घरों की नींवें या फिर कुछ पत्थर की दीवारें। जब क्लार्क्स इस फॉरेस्ट में आए थे तब उन लोगों ने भी इन खंडहरों को देखा था, लेकिन तब इन लोगों ने इन खंडहरों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था, जबकि उनको ये महसूस हुआ था कि ये जो खंडहर हैं ये फॉरेस्ट की खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। उसके बाद जब ये लैंड डील फाइनलाइज हो गई और अब इनको अपना घर बनाना था, तो डॉक्टर क्लार्क ने बहुत सारे लोकल कनेक्टिकट बिल्डर से संपर्क किया। वहाँ के लोगों को बोला कि हम यहाँ पर एक घर बनाना चाहते हैं डार्क फॉरेस्ट के अंदर और आप हमारी हेल्प कीजिए। पहले तो सारे बिल्डर्स हाँ कर देते थे, लेकिन जब एग्जैक्टली पता चलता था कि ये लोग अपना घर कहाँ बनवाना चाहते हैं, वो डार्क फॉरेस्ट के अंदर इस घर को बनवाना चाहते हैं, तो वो लोग सारे के सारे पीछे हट जाते थे। पीछे तो हट जाते थे, मना तो कर देते थे, लेकिन कोई भी साफ साफ रीज़न नहीं बताता था कि वो लोग क्यों मना कर रहे हैं। सभी लोग अलग अलग बहाने बनाकर मना कर देते थे। उसके बाद डॉक्टर क्लार्क को ऐसा लगा कि सारे लोकल बिल्डर्स इसलिए मना कर रहे हैं क्योंकि ये एक बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। वो भले ही इतनी सारी ज़मीन खरीद रहे थे, लेकिन उन्हें एक छोटा सा घर ही वहाँ पर बनाना था, एक या दो कमरों का।
और उनको बहुत ज़्यादा वहाँ पर बड़ा कंस्ट्रक्शन नहीं करना था। शायद इसीलिए ये लोग मना कर रहे हैं, इन्हें ऐसा लगा। इन्हें लगा कि फॉरेस्ट इतनी दूर है, इतने एकांत में है और इतने से प्रोजेक्ट के लिए ये लोग इतनी मेहनत शायद नहीं करना चाहते। शायद इन लोगों को ऐसा नहीं लग रहा है कि इसमें बहुत ज़्यादा इनको फ़ायदा होने वाला है। डॉक्टर क्लार्क निराश नहीं हुए, उन्होंने डिसाइड किया कि वो ये घर खुद बनाएंगे। डॉक्टर क्लार्क एक बहुत ही कुशल व्यक्ति थे, वो एक मेहनती व्यक्ति थे। उनका जो बचपन था वो न्यू जर्सी के एक फार्म में बीता था, जहाँ पर इस तरह की उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की थी। उन्हें बहुत कुछ बनाना आता था, यहाँ तक कि बिल्डिंग्स वगैरह पहले भी उन्होंने बनाई थी। भले ही पूरा घर खुद नहीं बनाया था, लेकिन उसके बाद भी उनको पूरा यकीन था कि वो इस घर का निर्माण खुद कर सकते हैं। इसके बाद अगले कुछ महीनों तक हर वीकेंड पर डॉक्टर क्लार्क न्यूयॉर्क से डार्क फॉरेस्ट जाते रहे और धीरे धीरे करके अपने घर का निर्माण कार्य करते रहे। सबसे पहले तो उन्होंने अपनी ज़मीन के एक समतल हिस्से से बहुत सारे पेड़ों को काटा। ये हेमलॉक ट्रीज़ थे जो कि उस जगह उगे हुए थे। इन हेमलॉक ट्रीज़ को काटने के बाद उन्होंने इस पेड़ की लकड़ी का यूज़ करके एक दो मंजिला लकड़ी का कैबिन बनाया और ये लकड़ी का कैबिन उन्होंने उसी हिस्से में बनाया जहाँ से उन्होंने इन पेड़ों को काटा था। उस जंगल में जो झरना था वो इस जगह से ज़्यादा दूर नहीं था। इन्होंने क्या किया कि वहाँ गए, वहाँ से इन्होंने पाइप वगैरह बिछाए और वहाँ से पानी अपने कैबिन तक लेकर आए ताकि उनको पानी की कमी ना रहे। इसके अलावा जब वो उस जगह पर खड़े होकर नीचे देखते थे तो उन्हें वो पानी की धारा दिखती थी जो उस जंगल से होकर बहती थी। उस धारा का एक हिस्सा इनकी ज़मीन से होकर भी गुजरता था। उन्हें बहुत अच्छा लगता था उस ब्रुक को खड़े खड़े अपनी प्रॉपर्टी से देखना। उसके बाद उन्होंने उस ब्रुक के बगल में एक स्विमिंग पूल बना दिया। वो जो जल धारा थी उसके अंदर ट्राउट फिश थी, तो वो अपने स्विमिंग पूल पर बैठ जाया करते थे और वहाँ से उन मछलियों को देखते रहते थे और ऐसा करने में उन्हें बहुत मज़ा आता था। उस साल के thanks giving तक इस केबिन का निर्माण कार्य पूरा हो गया। तो उस साल जब छुट्टियां पड़ी तो डॉक्टर क्लार्क और उनकी वाइफ हैरियट यहाँ पर छुट्टियां बिताने के लिए आए। उसके बाद वो दोनों अपने स्विमिंग पूल पर बैठ जाया करते थे और ट्राउट देखते रहते थे और साथ ही आसपास से उल्लुओं के बोलने की आवाज़ें भी आती रहती थीं और इसके अलावा बाकी चिड़ियों के चहचहाने की भी आवाज़ें आती थीं। ये सारी चीज़ें सुनकर, महसूस करके, देखकर इन लोगों को पूरा यकीन हो गया था कि ये जो उनकी प्रॉपर्टी है ये उनका एक तरह से स्वर्ग है, जैसे कि उन्होंने अपने हिस्से का स्वर्ग धरती पे ही बना लिया है। उसके बाद इन लोगों की जब भी कोई लंबी छुट्टी पड़ती थी, हर साल जब छुट्टियां होती थी, इसके अलावा जब भी कोई मेजर हॉलीडे आता था, और जब भी कोई मेजर हॉलीडे आता है तो लंबी छुट्टियां पड़ती हैं, उसमें भी ये लोग अब यहीं पर आने लगे और अपनी सारी छुट्टियां यहीं पर बिताने लगे। ये लोग यहाँ आते थे, स्विमिंग करते थे, हाइकिंग करते थे, रिलैक्स करते थे। इसके अलावा भी जो फॉरेस्ट था उसको देख देख कर ये लोग बिल्कुल अचंभित रहते थे, खुश रहते थे और इनको यहाँ पर बहुत ज़्यादा मज़ा आता था। ये सब कुछ 1918 तक परफेक्टली इसी तरीके से चलता रहा।
ये लोग 1918 की गर्मी की छुट्टियाँ बिताने के लिए यहाँ पर आए हुए थे। तभी अचानक मिस्टर क्लार्क को सूचना मिली कि कोई मेडिकल इमरजेंसी है न्यूयॉर्क में और उनको तुरंत ही वहाँ पर वापस बुलाया था। अब जो हैरियट थी, वो ये सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो गई कि वो इस जंगल के बीच में बने इस कैबिन में अब अकेली रह जाएगी और उसका हस्बैंड वापस चला जाएगा। उसको बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि कभी ऐसी स्थिति भी आ जाएगी। वो नाखुश तो थी, लेकिन वो अपने हस्बैंड को जाने के लिए मना भी नहीं कर सकती थी। उसने कहा कि ठीक है, तुम जाओ, और वो उसे छोड़ने पास के रेलवे स्टेशन तक भी गई। जब उसने अपने हस्बैंड को रेलवे स्टेशन पर छोड़ा, ट्रेन में बिठाया, तब उससे प्रॉमिस लिया कि आप तुरंत ही, जैसे ही मेडिकल इमरजेंसी सॉल्व होगी, तुरंत ही जल्दी से जल्दी यहाँ पर वापस आ जाओगे। डॉक्टर क्लार्क ने भी प्रॉमिस किया कि हाँ, मैं जल्दी से जल्दी वापस आने की कोशिश करूँगा। अब डॉक्टर क्लार्क की ट्रेन चली गई, पीछे हैरियट रह गई। वो बहुत देर तक इस ट्रेन को जाता हुआ देखती रही, अपने हाथ क्रॉस करके वहाँ पर खड़ी रही, लेकिन ना तो डॉक्टर क्लार्क को और ना हैरियट को अंदाज़ा था कि अब हैरियट किस तरह के नाइटमेयर से उस केबिन में गुजरने वाली थी। जब क्लार्क्स ने यहाँ पर 1000 एकड़ की प्रॉपर्टी खरीदी थी, तब उन्होंने कोई भी रिसर्च नहीं की थी, ना तो इस फॉरेस्ट के बारे में और ना यहाँ के आसपास के एरिया के बारे में। अगर उन्होंने यहाँ के एरिया के बारे में रिसर्च की होती तो शायद उन्होंने कभी भी यहाँ पर ज़मीन ना खरीदी होती। वो टाउन जो कभी इस जंगल के अंदर मौजूद था और जो सब लोग यहाँ से छोड़कर चले गए थे, जिसके खंडहर क्लार्क्स ने उस दौरान देखे थे जब वो इस जंगल में घूमने के लिए आए थे, वो जो खंडहर थे वो एक ऐसे शहर के थे जिसके बारे में कहा जाता है कि वो शापित था। इसी कारण से कोई भी लोकल बिल्डर वहाँ पर मकान बनाने के लिए या कोई भी बिल्डिंग बनाने के लिए तैयार बिल्कुल भी नहीं था। और जब डॉक्टर क्लार्क ने इनसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किया, बहुत ज़्यादा पैसा भी ऑफ़र किया, फिर भी इन लोगों ने साफ मना कर दिया था कि हम इस फॉरेस्ट पे एंटर नहीं करेंगे। हाँ, ये अलग बात है कि इन लोगों ने साफ साफ डॉक्टर क्लार्क को कुछ भी नहीं बताया, जबकि ये लोग अलग अलग बहाने बनाते रहे। शायद इन लोगों को उस समय डॉक्टर क्लार्क को सच्चाई बता देनी चाहिए थी। जो लोकल बिल्डर या फिर लोकल लोग थे वो इन खंडहरों के आसपास आने से भी बहुत ज़्यादा डरते थे और यहाँ तक कि इस जंगल में एंटर करने से भी। ये जो टाउन था इसका नाम था डडली टाउन और इसका निर्माण करीब 1740 ईस्वी में हुआ था। सबसे पहले यहाँ पर एक दो लोग ही आए, एक दो फैमिलीज़। इन लोगों ने यहाँ पर एक दो स्ट्रक्चर बनवाए, एक आध घर बनाए, लेकिन बाद में धीरे धीरे यहाँ पर तीस फैमिलीज़ आकर बस गईं और ये एक अच्छा खासा गांव, अगर हम इंडिया के हिसाब से देखें तब तो इसे गांव ही कहा जाएगा, लेकिन वहाँ के हिसाब से इसे कस्बा या फिर छोटा शहर कहा जाने लगा क्योंकि वहाँ की आबादी कम है। शुरू का कुछ समय तो ठीक बीता, यानी कि कुछ साल ठीक बीते, लेकिन फिर धीरे धीरे यहाँ पर टेरिबल चीज़ें होने लगी। सबसे पहले ये टेरिबल चीज़ें हुई कार्टर फैमिली के साथ। ये लोग 1759 में डडली टाउन में आकर बसे थे।
सबसे पहले इनके परिवार के छः सदस्यों की मौत हो गई। वो सब के सब कॉलेरा से मरे थे। वो लोग इतने ज़्यादा दुखी हो गए इन लोगों की मौत से कि इन लोगों ने डडली टाउन छोड़ दिया और वो लोग वापस न्यूयॉर्क चले गए और वहाँ पर जाकर सेटल हो गए। उन्होंने कहा कि हमें डडली टाउन में नहीं रहना। लेकिन उसके बाद उन पर नेटिव अमेरिकन्स ने हमला कर दिया। उनके परिवार के बचे खुचे सारे लोगों की हत्या कर दी। सिर्फ उस परिवार के तीन बच्चे बचे, लेकिन उन बच्चों को भी बाद में किडनैप कर लिया गया, उनको भी वहाँ से ज़बरदस्ती ले जाया गया और एक तरह से वो पूरा परिवार ही ख़त्म हो गया। 1792 में हॉलिस्टर नाम के एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई। वो जो हॉलिस्टर नाम का व्यक्ति मरा था, वो एक टैनर नाम के व्यक्ति के घर में मरा था। अब हॉलिस्टर की मृत्यु कैसे हुई इसके कारण नहीं पता है। उसका एक्सीडेंट हुआ था, वो छत से गिरा था या फिर उसका मर्डर हुआ, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। लेकिन उसकी जो डेथ थी वो अनटाइमली थी और अचानक से हो गई थी। अब जो टैनर नाम का व्यक्ति था जिसके घर में ये मृत्यु हुई थी, वो अचानक से बातचीत करने लगा कि उसे कुछ क्रिएचर्स दिखाई देते हैं। उसे कुछ आकृतियाँ दिखाई दे रही थी उस जंगल में घूमती हुई। वो बार बार कहता था कि मुझे कुछ साए नज़र आते हैं इस जंगल में घूमते हुए, यहाँ नज़र आते हैं, वहाँ नज़र आते हैं। इस तरह की बातें वो अब अक्सर करने लगा। लोग उसकी बात मानते नहीं थे और सोचते थे कि ऐसे ही बोल रहे। धीरे धीरे वो इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गया कि उसका दिमाग ही ख़राब हो गया, वो पागल हो गया और बाद में सारी ज़िंदगी वो पागल ही रहा और उसकी जो बेटी थी उसने उसकी देखभाल की। जिस दौरान टैनर धीरे धीरे पागल हो रहा था, उसी दौरान उसका पड़ोसी जिसका नाम था एबल, वो भी अब ये शिकायत करने लगा कि उसे इस फॉरेस्ट में यानी कि डार्क एंट्री फॉरेस्ट में जगह जगह अजीब से साए दिखाई देते हैं, लोग घूमते हुए दिखाई देते हैं और ये जो क्रिएचर्स हैं ये पूरे फॉरेस्ट में घूम रहे हैं, सारे पेड़ों के आसपास छुपे हुए हैं और उसको समय समय पर नज़र आते हैं। लोगों ने ज़्यादा उसकी बात पर भी ध्यान नहीं दिया और धीरे धीरे जो एबल था उसका दिमाग भी ख़राब होने लगा और वो भी पागल हो गया और बाद में अपने मरने तक उसकी दूसरों को ही देखभाल करनी पड़ी। उसके बाद अर्ली 1800s में एक फेमस रिवॉल्यूशनरी वॉर हीरो था जिसका नाम था जनरल हरमन स्विफ्ट। उसकी वाइफ की मृत्यु हो गई, उसके ऊपर बिजली गिर गई उसी फॉरेस्ट के अंदर और उसके कुछ दिनों के बाद जनरल स्विफ्ट भी बहकी बहकी बातें करने लगा और धीरे धीरे वो भी पागल हो गया। उसके बाद 1813 में एक भयंकर संक्रामक रोग ने इस डडली टाउन में कदम रखा और यहाँ के ज़्यादातर लोगों की मृत्यु हो गई। तो हम ये कह सकते हैं कि जो डडली टाउन के लोग थे, या तो वो अचानक से मर गए या वो रहस्यमयी तरीके से मर गए और या फिर उनकी किसी ना किसी कारण से या तो मृत्यु हो गई या फिर वो पागल हो गए। अब इसके बाद डडली टाउन के जो बचे खुचे रेजिडेंट्स थे, वो लोग भी ये शिकायत करने लगे कि उनको वो अजीब से साए दिखाई देते हैं, ये जो साए हैं ये पूरे जंगल में घूमते रहते हैं और पता नहीं उन्हें अजीब सा एहसास होने लगा। अब यहाँ के ज़्यादातर लोग या तो मर चुके थे या फिर वो अपनी प्रॉपर्टी यहाँ पर छोड़कर यहाँ से बाहर निकल गए थे, वो यहाँ पर रहना नहीं चाहते थे।
अब 1900s में यहाँ पर सिर्फ एक ही फैमिली रह गई थी, वो थी ब्रोफीज फैमिली। लेकिन फिर एक दिन उनके साथ भी अजीब सी हरकतें होनी शुरू हो गईं। एक दिन उनके यहाँ कुछ भेड़ें मर गईं और उसके बाद जल्दी जल्दी कुछ दिनों में उनकी सारी भेड़ें मरती चली गईं। उसके बाद उनकी जो माँ थी उनकी मृत्यु हो गई टीबी से। उनके जो दो बेटे थे उन पर पास के शहर में चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया और वो दोनों ही कहीं गायब हो गए। अब उस परिवार का सिर्फ एक ही व्यक्ति वहाँ पर यानी कि डडली टाउन में बचा, वो था जॉन ब्रोफी, यानी कि इन दोनों बेटों का पिता। फिर एक दिन उनके घर में भी आग लग गई और ये जो पिता था अब ये भी बहुत ज़्यादा दुखी हो गया। अब उससे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं हो रहा था, उसकी वाइफ भी मर गई, बच्चे गायब थे, घर भी जल गया। तो एक दिन वो उठा उसके बाद और सीधे जंगलों में चला गया और उसके बाद वो जंगल में कहीं गायब हो गया। उसकी कभी भी उसके बाद खबर नहीं मिली। उसके जाने के बाद जो डडली टाउन था वो ऑफिशियली एक घोस्ट टाउन बनकर रह गया, यानी कि एक भूतिया शहर। इसके बारे में बाद में न्यूज़पेपर में आर्टिकल भी छपा, लेकिन ये न्यूज़पेपर आर्टिकल डॉक्टर क्लार्क और उसकी वाइफ के आने के बाद उनके साथ जो घटना हुई उसके बाद छपा। ये भी बताया जाता है कि डडली टाउन में जब लोग रहा करते थे, जब वो एक शहर था, तब वहाँ पर जब भी ये लोग फसल उगाने की कोशिश करते थे तो फसलें भी नहीं उगती थीं। इसके अलावा जो फार्म एनिमल्स थे जैसे कि भेड़, बकरी, गाय, ये अचानक से डिसअपियर हो जाया करते थे और फिर ये लोग कितना भी ढूंढते थे वो जानवर कभी भी मिलते नहीं थे। तो लास्ट में 1900s में ब्रोफीज फैमिली के भी जाने के बाद यहाँ पर कुछ समय के बाद, या हम कह सकते हैं दो चार सालों के बाद यहाँ पर क्लार्क फैमिली आई थी, यानी कि डॉक्टर क्लार्क और उनकी वाइफ हैरियट। उन्होंने इस जगह को बहुत ज़्यादा पसंद किया था और यहाँ पर अपना केबिन बनाया था। अब हम कुछ साल आगे चलते हैं, यानी कि 1918 में आपको याद होगा कि डॉक्टर क्लार्क वापस न्यूयॉर्क जा चुके हैं और अब हैरियट अपने घर में अकेली है। अब जो डॉक्टर क्लार्क थे वो जल्दी जल्दी अपनी मेडिकल इमरजेंसी को पूरा करके निपटा कर अपना काम जल्दी से डार्क फॉरेस्ट के लिए वापस लौटे। उन्हें पता था कि हैरियट वहाँ पर अकेली होगी और बहुत ज़्यादा परेशान हो रही होगी और शायद डर भी रही हो। उन्होंने कोशिश की कि वो जल्दी वहाँ लौटें और 36 घंटों के भीतर ही अब वो दोबारा से उसी स्टेशन पर उतर चुके थे जहाँ से उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी। अब जब डॉक्टर क्लार्क वहाँ पर उतरे तो उन्हें पूरा यकीन था कि उन्हें लेने हैरियट वहाँ पर आई होगी। वो जैसे ही प्लेटफॉर्म पर उतरे वो इधर उधर हैरियट को देखने लगे, ढूँढने लगे, लेकिन उन्हें बहुत ज़्यादा झटका लगा ये देखकर कि हैरियट उन्हें लेने नहीं पहुँची थी। अब वो एक वहमी व्यक्ति तो नहीं थे, लेकिन इसके बाद भी अब उनको बहुत ज़्यादा चिंता होने लगी। उन्हें पता था कि जो हैरियट है वो कितनी ज़्यादा परेशान थी उन्हें भेजते हुए। उसे पता था कि मैं इसी ट्रेन से लौटने वाला हूँ और ऐसा कोई रीज़न था ही नहीं कि वो मुझे लेने के लिए यहाँ पर नहीं आती। कहीं ना कहीं अब वो बहुत ज़्यादा पैनिक होने लगे। उन्हें जल्दी से जल्दी अब हैरियट के पास पहुँचना था। अब वो पैदल ही डार्क फॉरेस्ट की तरफ बढ़ चले, जो कि यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था।
अब जैसे ही उन्होंने डार्क फॉरेस्ट के अंदर एंटर किया, वहाँ से उनका घर ज़्यादा दूर नहीं था। वो जो डार्क फॉरेस्ट था, उनके एंटर करते ही अब वो ज़्यादा अंधेरा लगने लगा क्योंकि ऊपर बहुत घने पेड़ थे। वो आगे बढ़ते जा रहे थे, उनको उल्लुओं की हूटिंग सुनाई दे रही थी। जो आउल्स थे, वो कुछ ज़्यादा ही ज़ोर ज़ोर से उस दिन हूटिंग कर रहे थे। हालाँकि उनकी आवाज़ इनको बहुत अच्छी लगती थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि आज उनकी आवाज़ में कुछ गड़बड़ है और उन्हें महसूस होने लगा कि कुछ ना कुछ आगे गलत होने वाला है। अब वो भागने लगे अपने घर की तरफ। वो जल्दी से जल्दी अपने घर पहुंचना चाह रहे थे और उनको महसूस हो रहा था कि उनके भागने के साथ ही ये जो उल्लुओं की आवाज़ है, ये बहुत ज़्यादा तेज़ पर तेज़ पर तेज़ होती जा रही है। फाइनली अब वो अपने घर के सामने पहुँचे। सामने ही उनको अपना घर नज़र आ रहा था। जैसे उन्होंने अपने घर की तरफ देखा, ऐसा लग रहा था कि बहुत ज़्यादा अंधेरे में डूबा हुआ है। वो जो फॉरेस्ट था उस दिन कुछ ज़्यादा ही डार्क नज़र आ रहा था और इस समय उनको महसूस हो रहा था कि जो उल्लू हैं वो एकदम चीखने लगे हैं। उनकी जो आवाज़ें थीं अब ऐसा लग रहा था कि चीखने की आवाज़ों में बदल गई हैं, यानी कि वो बहुत ज़ोर ज़ोर से अब यहाँ पर बोलने लगे थे। उसके बाद उन्होंने अपने घर की तरफ देखा तो पाया कि उनका जो मेन डोर है वो थोड़ा सा खुला हुआ है। वो दौड़ते हुए अपने घर के दरवाजे की तरफ पहुँचे। उन्होंने दरवाजे को खोला और अंदर कदम रखा और अंदर कदम रखते ही उन्हें महसूस हुआ कि एक बहुत हाई पिच नॉइस उनके कानों में पड़ रही है। ऐसा लग रहा था कि उनके कान के पर्दे फट जाएंगे। ये जो आवाज़ थी ये सेकंड फ्लोर से आ रही थी। अब ये जो आवाज़ थी इसे सुनकर डॉक्टर क्लार्क एकदम फ्रोज़न हो गए, यानी कि एकदम उनके पैर जम गए। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। बाहर से इतनी बुरी तरीके से उल्लू चीख रहे हैं, कुछ अजीब सी हाई पिच नॉइस आ रही है, उनके घर से कुछ अजीब सी आवाज़ें उनको महसूस हो रही हैं। वो सोच ही रहे थे कि मैं क्या करूं, तभी उन्हें महसूस हुआ कि ये जो हाई पिच नॉइस है ये और कुछ नहीं बल्कि ज़ोर ज़ोर से उनकी वाइफ के हंसने की आवाज़ है। अब उन्हें महसूस हुआ कि शायद उनकी वाइफ किसी खतरे में है। वो एकदम भागते हुए अब सीढ़ी चढ़ते हुए सेकंड फ्लोर पर पहुंचे और उसके बाद मास्टर बेडरूम में पहुंचे। अब वो मास्टर बेडरूम के सामने थे। उन्होंने उसके दरवाजे को धीरे से खोला, अंदर कदम रखा और झांका तो उन्होंने पाया कि उनकी वाइफ उस बेडरूम के एक कोने में मौजूद थी। उनकी वाइफ उस दरवाजे की तरफ मुंह करके ही कर्ल्ड अप होकर, जैसा कि मैंने आपको पिक्चर में दिखाया है, इस महिला की तरह ही उनकी वाइफ बैठी हुई थी और उनकी वाइफ का जो मुंह था वो दरवाजे की तरफ था। उसने कुछ इसी तरीके का पोस्चर उस समय किया हुआ था। वो बिल्कुल भी अपनी पलकें नहीं झपका रही थी, उनकी आंखें एकदम फटी हुई थी और जो उनका मुंह था वो इतना ज़्यादा खुला हुआ था कि किसी भी इंसान के लिए इतना ज़्यादा मुंह खोलना पॉसिबल ही नहीं है। अब वो अपनी वाइफ की तरफ देखे जा रहे थे और सोच रहे थे कि मैं क्या करूं, मैं इसकी क्या मदद करूं, ये क्या हो रहा है, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी उन्हें महसूस हुआ कि जो हाई पिच लाफ्टर आ रहा है ये इनकी वाइफ की तरफ से ही आ रहा है, लेकिन ऐसा महसूस नहीं हो रहा था कि उनकी वाइफ उस समय हंस रही है, लेकिन जो आवाज़ थी वो उनकी वाइफ के अंदर से ही आ रही थी।
वो बस अपनी वाइफ को देखे जा रहे थे और उनकी जो वाइफ थी वो भी इनकी तरफ ही घूरे जा रही थी। बहुत समय तक तो डॉक्टर क्लार्क वहीं पर खड़े रहे और सोचते रहे मैं क्या करूं, लेकिन उनकी कुछ भी करने की हिम्मत नहीं हुई। वो कुछ भी नहीं कर पाए, वो वहाँ से मुड़े और सीधे वहाँ से भाग गए। अब हम यही समझ सकते हैं कि उन 36 घंटों में जबकि डॉक्टर क्लार्क अपनी वाइफ हैरियट को यहाँ पर अकेला छोड़कर गए थे, उन 36 घंटों के दौरान हैरियट के साथ कुछ तो हुआ था, लेकिन वो कुछ क्या हुआ था जिसके कारण हैरियट ने अपना मानसिक संतुलन खो दिया, वो पागल हो गई, वो चीज़ कभी भी किसी को भी पता नहीं चली। कभी-कभी जो वो बहकी बहकी बातें करती थी बाद में, उससे पता चलता था कि उसको भी उस जंगल में कुछ अजीब से साए नज़र आते थे, कुछ लोग नज़र आते थे जिनको वो समझ नहीं पाती थी और शायद इसी कारण उसका दिमाग ख़राब हो गया। कुछ लोग कहते हैं कि हैरियट ने बाद में अपनी पूरी ज़िंदगी एक मेंटल असाइलम में, यानी कि एक मानसिक रोगी के अस्पताल में गुजारी और वहीं पर उसकी मृत्यु हुई। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जो हैरियट थी वो डॉक्टर क्लार्क के साथ न्यूयॉर्क लौट गई और बाद में उसने वहाँ जाकर आत्महत्या कर ली। अब जो डार्क फॉरेस्ट है वो ना सिर्फ अबंडेंट है, यानी कि वहाँ पर कोई भी नहीं जाता, कोई भी नहीं रहता, बल्कि उसके अंदर एंटर करना अब इलीगल यानी कि गैर कानूनी बना दिया गया है। हालांकि लोग अभी भी डडली टाउन में चुपचाप घुस जाते हैं, वहाँ पर घूमते हैं और वो जो स्पेशली वहाँ पर खंडहर हैं उनको विजिट करते हैं। कुछ लोगों ने ये भी रिपोर्ट किया है कि वहाँ पर कई जगह उन्हें ठंडी हवाएं महसूस हुई और जहाँ पर एक्चुअली वो ठंडी हवाएं नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन वो कोल्ड एयर पॉकेट्स उन्होंने फील किए हैं। इसके अलावा कुछ लोगों ने ये भी बताया कि जब हम डार्क फॉरेस्ट से गुजर रहे थे तो कुछ स्ट्रेंज हाथों ने, यानी कि जो कि दिखाई नहीं दे रहे थे, उन्होंने उन्हें पुश किया और कुछ लोगों को थप्पड़ भी मारे। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि जब वो उस डार्क फॉरेस्ट में थे वहाँ पर उन्होंने फ़ोटोग्राफ्स खींची, स्पेशली डडली टाउन के आसपास, तो उस समय तो उन्हें कुछ नज़र नहीं आया, लेकिन फ़ोटोग्राफ्स में उन्हें कुछ साए बाद में नज़र आए। बाद में फेमस पैरानॉर्मल कपल एड और लॉरेन वॉरेन ने डार्क फॉरेस्ट के अंदर 1970s में एक स्पेशल सीरीज़ को शूट किया और उन्होंने दावा भी किया कि डडली टाउन के आसपास का जो एरिया है वो शैतानी आत्माओं से ग्रस्त है, यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रेजेंस उन्होंने फील की। तो आज के लिए इतना ही। आप लोग मुझे बताइएगा कि मेरी स्टोरी आपको कैसी लगी। इसके अलावा मुझे और horrorstories के भी सजेशन दीजिए कि अगली हॉरर स्टोरी मैं किस पर बनाऊँ। So thank you so much for listening to my story.